फिल्म दुरहीन गंगा पार के हिट क्या हुई खेसारी और उनके फिल्म के टीम मेंबर के खुशिया बढ़ गई है खुशिया बढ़ना जरूरी भी है ये खेसारी की फिल्म है जो हर मायने में उनके लिए खास है क्योंकि इस फिल्म में उनकी बेटी कीरती पहली बार डिव्यू कर रही है जिसने ये फिल्म देखा वो फिल्म की तारीफ किये बगएर नहीं रहा और खास कर कीरती की तारीफ किये बगएर वो नहीं रहा सबी को ये फिल्म बहुत पसंद आ रही है क्योंकि फिल्म साफ सुतरी है खेसारी के फैंस भी इस फिल्म को बहुत पसंद कर रहे हैं और हर जगे फिल्म अच्छा बिजनेस कर रही है लेकिन एक खबर खेसारी के फैंस को और खेसारी के लिए मायूसी देने वाली है अब तक भोजपुरी परदे पर Wanted इस साल की सबसे ज़ादा कमाई करने वाली फिल्म है वहीं दुलहिन गंगापार के रिलीज तो हो गई है फिल्म अच्छा बिजनेस भी कर रही है लेकिन उतरा बिजनेस नहीं कर रही है जितना Wanted ने अपने सुरुवाती दिनों में किया था सभी को ये लगा था कि दुलहिन गंगापार के Wanted से बड़ी हिट सावित होगी यहां खेसारी के फैंस ने खेसारी को धोखा दे दिया खेसारी की फिल्म भले ही अच्छा बिजनेस कर रही हो इस फिल्म को खेसारी ने अपनी फिल्म न बता कर बलकि अपनी बेटी की फिल्म बताया था और लोगों से ये अपील की थी कि जितना प्यार वो उन्हें देते हैं उससे दुगना अपनी बेटी को दे क्योंकि खेसारी ने जहां जहां फिल्म की publicity की वहां किर्ती को अपने फैन्स की बेटियां ही बताया खेसारी का कहना था कि जिस तरह फैन्स ने उन्हें जमीन से आस्मान पर लेजा कर विठा दिया है ठीक उसी तरह उनकी बेटी की फिल्म को भी वो इसी तरह का response दे और दर्शकों ने रिस्पॉंस दिया भी लेकिन फिल्म वांटेड ने जो बेंचमार्क क्रियेट किया है लगता है खेसारी की फिल्म उसे चू नहीं पाएगी वैसे अभी फिल्म सिनेमा घरों में लगी है कुछ कहा भी नहीं जा सकता मायोस होना अभी दूर की बात है विकेंड का दिन है और हो सकता है कि फिल्म उतनी कमाई कर ले भोजपूरी जगत की अधिक से अधिक जानकारी के रिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूली झाल झाल